गुड मॉर्निंग त्वाइद क्लास आई गो बच्चा आप सभी अच्छे होगे आज हम लोग हमारा नू चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं यूनी थर्ड का सीपार्ट जो अपतार चाप्टर फिफ्थ है एंसे अर्टी की बुक में जिसका नाम है मैगनेट्स एंड हर्थ कि हम लोग अब मैगनेट को स्टड़ी करेंगी और अर्थ क्योंकि जो अभी हमारे मैगनेट की तरह बिहेव करती है उसके मैगनेटिजम को भी हम टीडिल में स्टड़ी करने माले हैं एस पर दाव से आपका जो न्यू स्लेबस है उसके हिसाब से अब पहले बता दिती में कि कौन कौन से टोपिक हम लोग इस यूरिट में जिक है इस यूरिट की इस पार्ट में डिसकस करने वाले हैं सबसे पहले है हमारा मैगनेटिजम अर्थ की मैगनेटिजम को पढ़ने वाले हैं मैगनेट की मैगनेटिजम को पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट टोपिक है जो वो करण करिंग करणक्टर जो मैंने जो प्रोपर्टीज होगी फड़र हम उसको डिस्पर्स करेंगे नेक्स्ट वन इस मैंने डाइपोल आप लोगों ने फिर्स्ट जो युनिट ही हमारी उसमें एलेक्रिक डाइपोल को पढ़ा होगा जैसे लेक्सट डेपोल होता था बैसे हमारा ठांस होगा मैगीनिटिक डेपोल को पढ़ेंगा ॉसको इसको अन्यटेळ इसको पढंचे मैं दाइपोल को पढ़ेंगे नेक्स्ट वन इस रयुप को पढ़ेंगे औसется करन qui शन सब्सक्रीट को यह किरन कर इंप करेंगा उसमें हम इस topic में उसको cover करेंगे last one is the dipole movement of an atom due to an electron जो electron है जो revolve करता है around the nucleus within an atom उसका जो dipole movement होने वाला है हम उसको भी study करेंगे last topic होगा mainly आप भी दिख सकते हैं 7 topics हैं जो हम लोग discuss करने वाले हैं इस topic में so let's begin with the magnetism now अब हम जो topic discuss करने वाले mainly जो आपका topics इसमें इंवाल होंगे सारे सारे theoretical portion है numerical portion नहीं है तो सबसे बहुते स्टार करते हैं magnetism से magnetism क्या होता है ये तरह का फीनोमेना है of a collection of small small bits of iron, steel, cobald, nickel etc तीके small bits हैं इसकिस को रचे हैं iron, steel, cobald, nickel etc towards the ore is called magnetism magnetism एक ऐसा फीनोमेना है जिसमें हम लोग जो small bits होते हैं किस किस के हो सकते हैं आपके nickel की, cobald की, steel की ये सब attract होते हैं towards and over और इस फीनोमेना को कहते हैं magnetism the iron ore showing this effect iron ore जो क्या कहते हैं तो attract कर रहा है उसे हम कहते हैं natural magnet और जो natural magnet है बिटा उसका जो formula होता है वो क्या होता है Fe3O4 ओके? नाउ जो next पंडे माली है some basics of magnetism कि magnetism की basic terms तर्म्स कौन पोन सी है सबसे पहरा किया है कि जो हमारी earth भी है तो किस की तरह भीव कर ये magnet की तरह earth के पास dhpoll से south pole and north pole so हमारी जो earth है उसका center भी magnetic ore की तरह भीव करता है next is a well of magnets suspended free अगर आप एक magnet को for example तरही एक magnet consider कर दिया तीक है इसको मैं suspend करती freely with the help of a third तीक है तो जब भी मैं इसको reward कर रहांगी reward करने के बाद जैसे इसको ही rest पे आएका तो हमेशा comes into the rest along the north-south direction हमेशा कहां पे rest में आने वाला है along the north and south direction ही यह जो हमारा magnet है rest पर रहा है तीक है next property को कहते है light pulse जो magnet के same quantity के बोल से sorry same polarity के बोल से वो उसरे को repel करते है unlike pulse attract each other next one is the every magnet attract magnetic substance अब यह magnetic substance कोन से होते है बेटा cobald linker iron यह सारे के सारे के होते है magnetic substance होते है और जो magnet होते है इन magnetic substance को क्या गलता है वो attract करते है last one जो हमारी property वो क्या कहते है कि जो force of attraction and the force of repulsion है between the poles of the magnets वो किसके डारी के प्रकोशनल होने वाला है F is डारी के प्रकोशनल to M1, M2 upon R-square what is this M1 and M2 M1 and M2 is the pole strength वो आईजर और the poles of the magnet maybe not or south आपकी मर्जी M1 को आउट यापकी साओ consider कर सकते है टेके N divided by the square of the distance square of the distance separation between the two poles of the magnet अगर प्रिमान लिजीट इसकी consider दरूर कि जो मैधन तिक pole strength दो मैधने की M1 is equals to M M2 is equals to M जो मेरा F इतना हो जाएगा जब F is equals to K M2 divided by R-square ली के के हैं या पे हमाना कोश्ण लेके constant है के के मैं लिएटी होती है K is equals to M0 upon 4 आइगा मेरा इतना है इतना है इतना है force of attraction or reposition between the two poles of the magnet F is equals to M0 upon 4 by M2 upon R-square ये हमारा formula बजाएगा अगर मैं मान लो दोन पोल्स हैं कित्मी नीडिए is equals to 1 and the distance location between the two magnets is also unit is equals to 1 1 meter then and also I was put there the value of F is equals to F की value में पूट कर दू and raise to power minus 7 so अगर में इसारे quantities को में पूट करती हू F is equals to 10 raise to power minus 7 is equals to क्या था M0 upon 4 pi M0 upon 4 pi की value मैंने आपको को पहले नी बता है स्टार्टिंग में नहीं पढ़ा है स्टार्टिंग का पहले दिन वाल लेक्च्चर पढ़ लेना मूट अगर मान 4 pi कितना होता है 10 raise to power minus 7 multiply यहां पर क्या अचाहे था हाँ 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 M1 M2 की value कितनी बेटा M1 M2 की अगर हमें value calculate कर देंगे divided by R square R square कितना है हमारा 1 1 square M2 is equal to 1 M कितना हो जाएगा हमारा plus minus 1 magnetic pole strength कितनी होगी plus minus 1 और इसके unit क्या होने माली है इसके unit होगी ampere meter square okay एक बार दुबाहा से देखे बेटा फिट चो प्रॉपर्टी थी उसके unit क्या क्या था कि जो force है force of attraction and the force of propulsion between the two poles of the magnet is directly proportional to the pole strength of both the magnet divided by the distance of separation square of the distance of separation between the two magnets ठीक है यह हमारा formula हो गया अब हम माल लेते हैं कि जो हमारा magnetic pole strength है first pole की माल लेते north pole की m1 is equals to m and second pole की वो भी हमने माली m2 is equals to m यहाँ पर देखे जो हम proportionality का sign up रहेंगी तो यह constant proportionality रहेंगा is equals to k ठीक है f is equals to k m1 m2 divided में आप-square के की वेडियों की दिखे होती है mu not upon 4 f is equals to mu not upon 4 pi m1 m2 divided में आप-square चीक है अब हम consider करते हैं माल लेते हैं जो force है टोर है attraction and repulsion दोनों poles की बीच में वो 10 h to power minus 7 होता है distance operation है between the two poles of the magnet of 1 meter है pole step हमने अभी already consider करी लिया m8 और हमें में पता है mu not upon 4 pi is equals to 10 h to power minus 7 होता है ये let me करना है ये और में पता है accept value अगर सभी quantities को हम इस equation में put करें तो मारी पहले कितनी हो जाएगी f is equals to 10 h to power minus 7 mu not upon 5 pi is equals to 10 h to power minus 7 okay m1 m2 हमने क्या माने जोनों को m माना है so m2 divided में 1 square चीक है so यह से 10 h to power minus 7 से 10 h to power minus 7 से 10 h to power minus 7 कैसे राओ हो जाएगा m2 is equals to 1 so m is comes out to plus minus 1 ampere ये magnetic pulse to strength होई किसी भी magnet की जिसके दोनो pulse के बीच में distance of relation कितना unit ही और जिसके force of attraction और repulsion कितना लग रहा हो 10 h to power minus 7 meter लग रहा हो okay जो next to my property है magnetism की मोटे कहती है कि monopole do not exist अगर हमने कोई magnet कंसेलर किया है इसका non pole है south pole है इसको हमें भी से cut-cut तो क्या हमारा monopole exist करेंगा नहीं जो cut-करके next magnet रहेगा उसके पास भी किया होगी दो pulse ही होगी so monopole do not exist the pulse of the magnet always comes into the pair pair of north and south pole okay next one property है हमारी inductive property inductive property क्या कैती है कि जो भी magnetic materials है magnetic materials like nickel, iron, cobalt चै कि इन सब को जो हम placed करते हैं near a magnet तो वो क्या हो जाते है get magnetized क्यों magnetized होते है due to the induced magnetism जैसे induced electric field है जैसे induced magnetism होता है तो इन में magnetic field produced होता है by the magnets in magnetic materials में इसे ही है कहते है magnet की inductive property है next one क्या repulsion is the show test of magnetism कि हमें कहना है पता करना है कि जो substance है हमारे पास यह magnet है या नहीं है तो उसके find out करने के लिए क्या है repulsion show test है कि माल्योज़े आपने पास को इक magnet है ठीक है इस magnet के नियरबाए अगर आप magnetic material या पर magnetic substance लेका है तो यह क्या करेगा magnetism को attract करे रहा ठीक है अगर आप magnet के पास आपके पास magnet है इस magnet के पास अहूज़र magnet लेकिआ रहे तो यह magnet वहां पर इस मैगनेट को क्या करेंगा अब आपि क्या करेंगे और रिपैल करेंगे तो हमें फाइडू ओट करना है एक magnetic substance या material और एक magnet के वीच में distinguish करना कि कौन सा magnet है और कौन सा magnetic material है तो उसके लिए हम लोग क्या चेक करेंगे repulsion कौन का रहा है ठीक है So the repulsion is the sure test of magnetism Now the next topic is बचा To find out the properties of magnetic field lines कि जो magnetic field lines है कि प्रोपर्टीज क्या रहते है सबसे पहली प्रोपर्टी के है magnetic field lines from closed continuous यह क्या होती है closed होती है continuous होती है ठीक है Next property क्या चाहिए कि outside the magnet जो magnetic field lines होती है वो कहां से कहां जाती है north to south outside the magnet magnetic field line की direction कैसे है पीटा north to south ठीक है outside the magnet magnetic field lines is from north to south यहांब यह से करेंगे आपलो north to south north से अवीड होती है नीप करती है north को और south में क्या करती है enter करती है inside the जो कहेंगे sorry outside the magnet but inside the magnet magnetic field lines के सी होती है south to north north से start होती है चैंज यह वाली है तो यह क्याह होती है north से south से start होती होती है kaां पे अड हो गई north इसी तरह से यह वाल जोगा, नोट से स्टार्ट हुई थी, चिक है, आउटसाइट कामपेंट होई, कामपेंट होई, सौट में, और इंसाइट का मेंटे, साउट वो नोट, सो ये कैसे बन रही है हमारी, क्लोज और कॉंटिनिएस न रही है, चिक है, नेक्स्ट व्मपटे को क्या रहा है, add any point tangent to the magnetic field, gives the direction of magnetic field, कि मालीजिये, मैंने ये magnetic field ले लिया वही भी, चीह है, ये क्या क्या रहा है, कि इसमें at a point में, हमें magnetic field की direction find out करें, तो उस point पर क्या है, ये tangent ले भी, मालीजिये, मुझे इस point पर, इस point O पर magnetic field की direction find out करें, तो मैं क्या रहा है, आपे tangent लोगा रहा है, और ये tangent क्या देगा मुझे, direction of magnetic field लेगा, इसी तरह से, अगर मैं ऐसे, कोई का है, magnetic field lines है, imaginary lines होती हैं, इस पर मुझे किसे ये particular point पर लिया, मुमाले दे इस point क्या रहा है, तो जो magnetic field की direction find out करें, तो मैं क्या रहा हूँ है, आपे, एंजे लोगा करके, और एंजे और एंजे, उजे magnetic field की direction find out करते देगा, उस particular point करें, ठीक है, next property या क्या रहा है, N-large, N-large मतला है, जो, imaginary magnetic field lines होती है, जितनी जादा magnetic field lines होती है, जितनी जादा magnetic field lines होती है, जितनी जादा magnetic field lines होती है, जितनी कम magnetic field lines होती है, जितनी कम magnetic field lines होती है, जितनी कम magnetic field lines होती है, उसका strength उतना ही कम होती है, जितनी कम magnetic field lines होती है, जितनी कम magnetic field lines होती है, जितनी कम magnetic field lines होती है, नहीं करेंगे, for example, इन दो magnetic field lines को लेए ज़िए से further proceed करेंगे, अगर by chance ये दोने दुस्रे को क्या कर जाएंगे? इंटरसेक्ट कर जाएंगे, ये प्रोपटी क्या करेंगे, ये कभी भी एक दुस्रे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, अगर ये दुस्रे को इंटरसेक्ट करेंगे, यहाँ पर एक हमारी magnetic field line जो कहांसे जा रही है, toward A1 to C1, ये magnetic field line इसका तर्फ शोर है A1 to C1, तो point O पर इसकी magnetic field को होगा, इसपे tangen, इसका A1, C1 पर इसका magnetic field को tangent क्या होगा, B वेक्टर जो इसका tangent क्या कर रहा है, इसके magnetic field की strand बदा होगा, इसी तरह से next हो ने कव लिया है, मैटा, A2C, ये जो हमार कहो होता है, A2C, from A2C, जो हमार को क्या होगा है हमारा, जो present कर है magnetic field lines को, चीकर इस पर इस पॉइंट पर, ओ पॉइंट पर, जिस पर ये दूनों लाइन क्या करें, तुसरे को कट करें, इसका magnetic field क्या होगा, along this direction, एक single point पर दो magnetic field और उनकी दो direction, कभी भी possible है, क्या हो सकता है, एक single point पर दो magnetic field exist करें हो, no, it is not possible, एक pole जो magnet का, वो से एक ही polarity को define करेंगा, either north or south, एक pole क और शोर नहीं कर सकता नहीं, two directions को वो क्या सकता है, इसका ही, इसका नहीं कर सकता है, so, no two magnetic field lines can intersect each other, because, if they intersect, then at the point of intersection, there is two direction of magnetic field lines, which is not possible at all, कभी भी एक magnet, एक particular time में, या तो south pole को ही दिखाएगा, अगर इसका south pole है, तो northern not pole होगा, जरूरी नहीं, अगर मालीजी, magnet का कुम सा pole है, not pole, so, इसकी direction not ही होगी, इसकी south नहीं हो सकती इस particular time में, ठीक है, तो इस चीज़ को है, यह हमारी properties की, magnetic field lines की, I hope आप लोगों को